यह है आपका अपना चैनल my portal. साथ ही rajyashikshakendra द्वारा प्रश्न मंच हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित olympiad के लिए विस्तृत निर्देश जारी किए थे और इस संबंध में बच्चों की पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन भी प्रारंभ हो गए हैं। कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे बच्चों के और क्या प्रक्रिया है और किस तरह के निर्देश rajyashikshakendra द्वारा जारी किए गए हैं, आज की वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। जब तक तैयारी करते हैं हम वीडियो दिखाने की, तब तक आपसे अनुरोध है, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो एक बार ज़रूर कर लीजिए। olympiad यानी विभिन्न विषयों के साथ जो प्रतियोगिताएं प्रश्न मंच आयोजित करना है, प्रश्न मंच हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान और गणित olympiad को एक साथ करके निर्देश जारी किए गए हैं। आइए सबसे पहले देखते हैं निर्देश rajyashikshakendra की और फिर उसके बाद हम ऑनलाइन बताते हैं कि कैसे होगा रजिस्ट्रेशन। rajyashikshakendra से ये पत्र प्राप्त हुआ था तीन दस को और पत्र क्रमांक था सत्तावन पच्चीस। पत्र में प्रश्न मंच हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान और गणित olympiad के संबंध में निर्देश जारी किए गए हैं। पत्र में कहा गया है कि प्राथमिक विद्यालय में अध्ययनरत कक्षा दो से पाँच के विद्यार्थियों के लिए अंग्रेजी olympiad और माध्यमिक विद्यालय की कक्षा छः से आठ तक के सभी विद्यार्थियों के लिए प्रश्न मंच यानी क्विज प्रतियोगिता होगी। हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान और गणित olympiad का आयोजन किया जाएगा। और पत्र में लिखा हुआ है कि सहभागिता हेतु पंजीयन ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से होगा। अगला बिंदु सहभागिता के संबंध में है, ये भी आप एक बार देख लीजिए ताकि आपको रजिस्ट्रेशन नामांकन करने में आसानी हो। जो प्राथमिक स्तर के बच्चे हैं उनको सिर्फ अंग्रेजी olympiad में भाग लेना है और इसके लिए जो निर्देश दिए गए हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि प्रत्येक शासकीय प्राथमिक विद्यालय कक्षा दो से पाँच तक की प्रत्येक कक्षा से एक एक विद्यार्थी अर्थात एक विद्यालय से चार विद्यार्थी संकुल स्तर की प्रतियोगिता में सहभागिता करेंगे। यानी जो आपको रजिस्ट्रेशन करना है प्राथमिक शाला का, वो एक प्राथमिक शाला से चार बच्चों का रजिस्ट्रेशन आपको करना है। अगर हम माध्यमिक स्तर की बात करें, इसमें लिखा हुआ है कि कक्षा छः से आठ तक अध्ययन करने वाले विद्यार्थियों की सहभागिता निम्न अनुसार होगी। यानी कक्षा छः से आठ यानी माध्यमिक शाला में नामांकन के आधार पर सहभागिता होगी। मान लीजिए किसी माध्यमिक शाला का नामांकन एक से बीस बच्चों का है, यानी नामांकन बीस है, तब सहभागिता करने वाले बच्चे तीन होंगे। अगर नामांकन किसी माध्यमिक शाला का इक्कीस से चालीस के बीच में है तो सहभागिता छह बच्चे करेंगे, इकतालीस से अस्सी के बीच में है तो बारह बच्चे सहभागिता करेंगे, इक्यासी से एक सौ पचास हैं तो पंद्रह बच्चे सहभागिता करेंगे और एक सौ इक्यावन से पाँच सौ के बीच में है तो बीस बच्चे सहभागिता करेंगे। और यदि पाँच सौ से अधिक नामांकन माध्यमिक शाला का है तो उसमें पचास बच्चे सहभागिता करेंगे। और इसी के मान से आपको पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन भी करना है। और ये पत्र हमें प्राप्त हुआ था संचालक rajyashikshakendra भोपाल की ओर से। अब चलिए देखते हैं ऑनलाइन प्रोसेस रजिस्ट्रेशन की क्या है। लॉगिन कर लेंगे R S K M P dot in portal. ये वही पोर्टल है जिस पे आप वेरिफिकेशन का काम कर रहे हैं बच्चों का पाँचवीं आठवीं की परीक्षा का। कैप्चा कोड डालते हैं और लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह की स्क्रीन आपके सामने आएगी। बिल्कुल यही प्रोसेस मोबाइल पर है, आपने मोबाइल पर भी बहुत सारा काम किया होगा। olympiad के लिए आपको olympiad ऑप्शन सेलेक्ट करना है और इसके बाद जो नया ऑप्शन इसमें ऐड हुआ है वो है Student Registration का। इसको क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद आपको अपनी शाला का डाइस कोड इस तरफ दिखेगा। इस तरह से यहाँ पर क्लासेस दिखना शुरू हो जाएंगी। आपको इनमें से अपनी कक्षा की उनको रजिस्टर्ड करना है। अगर ये शाला प्राथमिक स्तर की है तो दो से पाँच तक एक एक बच्चे यानी चार बच्चे सेलेक्ट करना है और अगर माध्यमिक शाला है तो छः सात आठ कक्षाओं में आपको उन बच्चों को सिलेक्ट करना है जो संख्या हमने शुरू में निर्देश के अनुसार बताई थी। चलिए बताते हैं प्रोसेस कैसे करेंगे रजिस्ट्रेशन। क्लिक कर लेते हैं क्लास को, शो करते हैं और आप देखेंगे इस तरह से जो कक्षा हमने सेलेक्ट की है उसके सारे बच्चों की लिस्ट आपको यहाँ पर अपियर हो जाएगी, दिखने लगेगी। इनमें से आपको वो बच्चे सिलेक्ट करके रजिस्टर्ड करना है जिनको आप olympiad में भाग लेने हेतु चयनित कर रहे हैं। ऐसे बच्चों के लास्ट में आप जाएंगे तो एक्शन बटन बना हुआ है, उसको आपको क्लिक करना है। इस तरह से फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर स्टूडेंट का नाम लिखा हुआ है, डेट ऑफ बर्थ है, क्लास उसकी लिखी हुई है, father name, mother name, parent का मोबाइल नंबर और मीडियम। इस तरह से आपको जो भी सुटेबल ऑप्शन है आप उसको यहाँ पर भर के और बच्चे को यहाँ से नॉमिनेट बटन से क्लिक करेंगे। इस संबंधित बच्चे का olympiad के लिए रजिस्ट्रेशन नॉमिनेशन हो जाएगा। ये तो थी जानकारी कैसे बच्चों को रजिस्ट्रेशन करेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.